नमस्कार दोस्तों तो आज का क्वेश्चन में पूछा है मंसूर जी ने और ये पूछते हैं कि क्या मुझे आरओ सिस्टम की ज़रूरत है हाइड्रोपोनिक फार्म चलाने के लिए? तो आइए जानते हैं कि क्या सच में हमें आरओ सिस्टम की ज़रूरत है हाइड्रोपोनिक फार्म चलाने के लिए। तो जनरली हम कभी भी जो पानी यूज़ करते हैं hydroponic system run करने के लिए तो उसकी एक बेसिक प्रॉपर्टी होनी चाहिए। वो प्रॉपर्टी है कि उसका टीडीएस एक 250 से 300 के नीचे हो 300 के अंदर का उसका पीपीएम होगा मतलब उसके अंदर जितने भी डिजॉल्व सॉल्ट है तब भी। तो उसके अंदर हम लोग और फर्टिलाइजर ऐड करके उसको हम लोग एक वाटर प्रिपेयर कर सकते हैं अपने हाइड्रोपोनिक न्यूट्रिएंट के साथ, जिसमें हम लोग अपना एक पूरा फार्म हम रन कर सकते हैं। तो जनरली लोग आरओ सिस्टम क्यों यूज़ करते हैं? अगर आपका पीपीएम बहुत ज़्यादा है और आपके पास पानी का एक दूसरा अल्टरनेटिव सोर्स नहीं है, जनरली अगर मेरे पास जो जो पानी आ रहा है मेरे पास, ये म्यूनसिपल वाटर है या नदी का पानी है या कुएँ का पानी है और उसमें मुझे पीपीएम मिल रहा है सेवन हंड्रेड, तो मैं इस कंडीशन में क्या कर सकता हूँ? तो इस कंडीशन में आप आरओ फिल्टर लगाते हो और आरओ फिल्टर ला के आप उसका पीपीएम बहुत ज़्यादा कम करते हो। तो आरओ फिल्टर में हमें एक और चीज़ समझने की ज़रूरत है कि अगर आप एक्वापोनिक्स कर रहे हो तो आपकी डिपेंडेंसी आरओ फिल्टर पर बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप सिर्फ हाइड्रोपोनिक कर रहे हो तो आरओ फिल्टरिंग में आपको सिर्फ और सिर्फ टीडीएस फिल्टर की जरूरत होती है, जो कि आप बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है टीडीएस फिल्टर यूज करके। तो आपको एक्चुअल पूरा आरओ सिस्टम की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर का जो टीडीएस सिस्टम है, जो पानी का टीडीएस कम करता है, उसकी आपको जरूरत है। टीडीएस मेम्ब्रेन को यूज करके ये इजीली किया जा सकता है और एक बहुत अच्छा खासा एक टीडीएस सिस्टम आप घर पे डेवलप भी कर सकते हो या अपने फार्म पे डेवलप कर सकते हो एक पूरा आरओ सिस्टम यूज करने के बजाय। अच्छा, एक दूसरी चीज आप क्या कर सकते हो जहां पे अगर बहुत ज्यादा कॉस्ट बचानी है तो अगर आपका टीडीएस जो है पानी का वो 300 नहीं है लेकिन वो 700 भी नहीं है, मतलब 450 या 500 ऐसी रेंज में, जो कि बहुत ज्यादा भी नहीं है और लेकिन आपको एक मैनेजेबल रेंज में उसे ले आना है। तो इस टाइम पे आप क्या कर सकते हो, आपने जो भी ये फिल्टर बनाया हुआ है या अगर आरओ फिल्टर हम इसे, हम कह सकते हैं कि आरओ फिल्टर आप यूज करते हो तो आप 50% वाटर आरओ फिल्टर से ले सकते हो और 50% आपका जो नॉर्मल वाटर है आप उसे यूज कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, आपका टीडीएस बैलेंस होकर एक 300 टू 350 की रेंज में आ जाएगा। अगर आपका जो नॉर्मल वाटर का टीडीएस है 450, आरओ वाटर आपको टीडीएस दे रहा है 100, तो आपको बैलेंस एक 300 टीडीएस का आपको पानी मिल जाएगा। इस पानी को आप यूज कर सकते हो hydroponic system run करने के लिए। यह बहुत ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी होगा, आपको बहुत ज्यादा पानी वेस्ट करने की भी जरूरत नहीं है। आरओ फिल्टर जनरली पानी बहुत ज्यादा वेस्ट भी करता है, तो आपको आप पानी बहुत ज्यादा बचत कर सकते हो, आपको बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी की बचत होगी। और सबसे ज्यादा आसान चीज में ये हो जाती है कि ये इसका ऑपरेशन बहुत ज्यादा ईजी हो जाता है। मतलब अगर आपकी डिपेंडेंसी वाटर पे है कि आप हमेशा टॉपअप करना चाहते हो तो हमेशा आरओ फिल्टर आपको रन करने की जरूरत नहीं है पानी को टॉपअप करने के लिए। तो ये दोनों वाटर मिक्स करके 50-50% के रेशियो में आप इसे यूज कर सकते हो। तो ये था आंसर आज के क्वेश्चन का। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए क्वेश्चन और एक नए आंसर के साथ। Thank you.